जैसे ही सर्दियाँ स्टार्ट हो जाती हैं, वैसे ही एक सब्ज़ी का बड़ा इंतज़ार रहता है, वो है मटर मशरूम। वैसे मशरूम तो पूरे साल भर मिल जाता है, लेकिन जो सर्दियों वाला मशरूम होता है ना, उसकी बात ही कुछ और है। और उसी के साथ में मटर भी। वैसे मटर भी फ्रोजन मिल जाता है, लेकिन फ्रेश मटर की क्या बात है। लेकिन आज जो मटर मशरूम बनेगी वो बिल्कुल कीमा स्टाइल बनेगी, इसलिए इस रेसिपी को मिस मत करना, आपको बहुत पसंद आने वाली है। कैसे हो मेरे स्वाद के मित्रों, मैं शेफ भूपी आपका स्वागत करता हूं अपनी ऑनेस्ट किचन में। आज हम बनाने जा रहे हैं मटर और मशरूम। तो मटर फ्रेश आ गए हैं तो ले लीजिए, अगर फ्रेश अवेलेबल नहीं है तो आप फ्रोजन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मशरूम के साथ में बड़ा कन्फ्यूज़न होता है कि मशरूम कैसे काटना चाहिए, इसको बॉईल करना चाहिए, फ्राई करना चाहिए, बहुत सारे कन्फ्यूज़न है इसके साथ में। तो छोटी सी आपको बात बता देता हूँ। मशरूम लीजिए जिसकी स्किन बिल्कुल वाइट हो, डल नहीं होनी चाहिए, पीलापन नहीं होना चाहिए। पीलापन है इसका मतलब मशरूम पुराना हो गया है। अगर आपको ट्रिमिंग करनी है तो हल्की सी इतनी सी ट्रिमिंग होती है बस। और इसका जो डंठल होता है ये भी खाने वाली चीज़ है, इसको फेंकना नहीं है। आपने कई बार देखा होगा मशरूम के साथ में काले काले से दाने से लगे रहते हैं, वो कंपोस्ट होती है, उसको आप धो लीजिए, साफ़ कर लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर बहुत ज़्यादा चिपका हुआ है तो आप मैदे को इस्तेमाल करके, मैदे को रगड़ कर इसमें से निकाल सकते हैं। मैंने अपनी पुरानी कई वीडियो में बताया हुआ है। अब बारी आती है इसको काटने की। तो हम मशरूम आज दूसरी तरह से बना रहे हैं, तो हम मशरूम को चॉप करेंगे। मशरूम चॉप कर रहे हैं तो एक बात का ध्यान रखिए कि आपकी पूरी तैयारी पहले से होनी चाहिए, मतलब प्याज टमाटर सब चीज़ कटा हुआ होना चाहिए पहले से, क्योंकि मशरूम काटने के बाद में काला पड़ने लग जाता है। मशरूम को बहुत ज़्यादा बारीक चॉप करने की ज़रूरत नहीं है, रफली चॉप हो रही है, आराम से रफली कीजिए। और हाँ, दूसरी बार नाइफ़ मत चलाना इस पर। दूसरी बार नाइफ़ चलाएंगे, ज़्यादा बारीक करने की कोशिश करेंगे तो कालापन आ जाएगा इसके अंदर। यहाँ पे एक पैन ले लिया है और इसमें डाल रहे हैं तीन बड़े चम्मच हम तेल के। तेल गर्म हो गया तो सबसे पहले हम जीरा तड़काएंगे। जीरे का कलर जैसे ही हल्का सा चेंज हुआ, आधी छोटी चम्मच हींग। अगर हींग आपको पसंद है तो दानेदार हींग का इस्तेमाल करें, तड़का लगाने के लिए बहुत बढ़िया रहता है। उसके तुरंत बाद हम लहसुन डाल देंगे। लहसुन को ज़्यादा नहीं भूनेंगे क्योंकि प्याज के साथ भी भुनेगा ना, अगर आपने इसको ज़्यादा भून लिया यहाँ पे तो कड़वापन आ जाएगा। लहसुन को कम ही भूनना चाहिए। मुश्किल से 30 सेकंड हमने भूना है यहाँ पे। उसके तुरंत बाद हम प्याज डाल देंगे। दो मीडियम साइज के प्याज है ये। गैस की फ्लेम को हल्का सा तेज़ कर लीजिए। प्याज को भूनना है गोल्डन ब्राउन होने तक, तभी स्वाद आने वाला है। और यहाँ पे देखिए कितना प्यारा गोल्डन कलर आया है। यहाँ तक हमको कलर लेके आना है, इससे पहले नहीं रोकना है, तभी टेस्ट आएगा। अब दो इंच अदरक का टुकड़ा है, चॉप करके डाल देते हैं। आप चाहें तो कद्दूकस भी कर सकते हैं। इसी के साथ में दो हरी मिर्च, एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी भी यहीं पे डाल देते हैं, क्योंकि फ्राई होती है तो उसका अरोमा अच्छा आता है। आप चाहें तो बाद में भी डाल सकते हैं, लास्ट में रोस्ट करके। अदरक, हरी मिर्च और कसूरी मेथी तीनों को अब हल्का सा चलाएंगे, ज़्यादा चलाने की ज़रूरत नहीं है, हल्का सा, मुश्किल से एक मिनट। ये बहुत ही कच्चे मटर हैं, मतलब बहुत जल्दी पकने वाले मटर हैं।
इसलिए मैं यहीं पे डाल रहा हूँ और इनको बॉयल करके नहीं डाला मैंने। ये बहुत जल्दी पक जाएँगे। अभी सीजन स्टार्ट ही हुआ है तो मटर बहुत ही कच्चे आते हैं अभी। अगर आपको अवेलेबल नहीं हो पा रहे हैं तो आप फ्रोजन मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उसको भी इसी तरह से भूनना होगा हल्का सा। तो मटर को भी भून लिया हल्का सा यहाँ और अब डालेंगे हम मशरूम। मशरूम का कलर चेंज नहीं हुआ है क्योंकि ज़्यादा देर नहीं हुई है। ये मशरूम आपको अभी ज़्यादा दिख रहा होगा, लेकिन थोड़ी ही देर में भी ये बिल्कुल कम हो जाएगा। गैस की फ्लेम को तेज़ कर लीजिए और जैसे ही आपने मशरूम डाला तो हल्का सा बटर भी डाल दीजिए। बटर के साथ में मशरूम का बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन रहता है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जब बटर में भूनते हैं तो मशरूम अपना स्वाद जस्ट डबल कर लेता है। अगर आपके पास में बटर नहीं है तो आप घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं यहाँ पे हल्का सा। मुश्किल से एक मिनट हुआ है, मुश्किल से एक मिनट हुआ है। गैस की फ्लेम को मैंने तेज़ रखा था। अगर मैं गैस की फ्लेम को कम रखता तो मशरूम पानी छोड़ देता, तो ये सही ढंग से सौते नहीं होता। तो हाई फ्लेम पे ही मशरूम को भूना जाता है। ये देखिए कितनी जल्दी मशरूम पक जाता है, इतना आसान होता है मशरूम को पकाना। और अब डाल देंगे हम टमाटर। तो दो मीडियम साइज़ के टमाटर मैंने लिए हैं यहाँ पे। सूखे मसालों में आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, जीरा कच्चा है हमारा, और धनिया पाउडर एक छोटा चम्मच। और लास्ट में जाएगा थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार। अब टमाटर को भूनना है, मसालों को पकाना है, बाकी हर चीज़ यहाँ पक चुकी है। मटर में थोड़ी सी कसर होगी, जब हम ढक के पकाएंगे तो उसकी कसर भी निकल जाएगी। तो यहाँ पे मसाले को अच्छी तरह से पकाने के लिए हम इसको कवर कर देते हैं और धीमी आंच कर देंगे हम। कोई पानी ऐड नहीं किया अभी तक मैंने यहाँ पे। गैस की फ्लेम को बिल्कुल कम कर देना, वरना मसाला जल जाएगा। तो यहाँ पे देख लेते हैं, वाह खुशबू बहुत ज़बरदस्त आ रही है। कलर देखिए, रोगन भी आ चुका है यहाँ पे। और मैंने किसी तरह के पानी का इस्तेमाल नहीं किया था क्योंकि मशरूम में भी पानी है, टमाटर में भी पानी है, तो हमने पानी नहीं डाला, बस गैस की फ्लेम को बिल्कुल कम रखा। लास्ट में डालेंगे नाम का गरम मसाला। हरी मिर्च इस तरह से डालिए, कच्ची हरी मिर्च का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। गैस की फ्लेम को कर देते हैं बंद और फिनिश करते हैं श्रद्धानुसार धनिए के साथ में। एक बार करते हैं मिक्स। मुंह में पानी आ गया इस सब्जी को देख के। हमारी सब्जी रेडी हो चुकी है। इस तरह से मटर मशरूम की सब्ज़ी बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी, क्योंकि इसके अंदर क्या नहीं करना है ये बताया गया है। बहुत सारी चीज़ें नहीं डाली गई हैं, घर में जो भी अवेलेबल होता है हमने उसी से बनाया है। मशरूम का अपना खुद का एक बहुत अच्छा टेस्ट होता है, जिसमें उमामी टेस्ट आता है। सर्दियाँ आ चुकी हैं तो मशरूम खाने की तैयारी कर लीजिए।